करता है। नेक्स्ट अगर हम लोग इसको और डिटेल में समझने की कोशिश करें resistance और conductance को, तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक यहाँ पे आईवी करेक्टरिस्टिक बनाई हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो अगर पहली वाली करेक्टरिस्टिक, ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, ये दोनों क्वेश्चंस बहुत आते हैं, ये वाला तीसरा, ये तीन क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, तो जरा समझ लो इसको। तो मान के चलते हैं आईवी करेक्टरिस्टिक दे रखी है। अब पहले वाला केस को देखो, ठीक है, तो इसमें देखो इतना सा वोल्टेज लग रहा है, इतनी ज़्यादा करंट प्रोड्यूस करने में, ठीक है। तो क्योंकि वोल्टेज कम लग रहा है और करंट ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है, तो हम कहेंगे इसका resistance कम है, ठीक है। देखो सीधी सी बात है, अगर कोई मटेरियल है उसके अंदर हमें करंट फ्लो कराना है तो हम उस पर एक वोल्टेज वी अप्लाई करेंगे। अब अगर थोड़ा सा वोल्टेज देखिए अच्छा खासा आई सेटअप हो रहा है, तो हम कहेंगे इस बॉडी के अंदर resistance कम है, ऑब्वियस सी बात है। <clears throat> मतलब कम वोल्टेज अप्लाई करा और ज़्यादा करंट मिल रहा है या अच्छा खासा करंट मिल रहा है, ठीक है। तो यानी कि हम कह सकते हैं कि भैया इसका resistance कम है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो इसमें अपोजिशन कम ऑफर हो रही तभी तो करंट ज़्यादा फ्लो कर रहा है, और ईजीनेस ज़्यादा है, तो यानी कि resistance कम है तो conductance इसका हाई है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ लिखी, लो resistance हाई conductance, ठीक है। वहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं इस पर्टिकुलर सेकंड केस की, ये सेकंड केस इसको देख लो, तो इसके अंदर देखो इतना ज़्यादा वोल्टेज लगाया और इतना सा करंट मिला, समझ में आ रही बात ही, इतना हाई वोल्टेज लगा के इतना सा करंट, यानी कि ये जो मटेरियल बी है, सेकंड केस वाला जो मटेरियल है, इसके अंदर हमने सेम वोल्टेज वी लगाया पर करंट बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी का फ्लो करा। <clears throat> सॉरी, थोड़ा सा गले की दिक्कत चल रही है तो थोड़ा सा इसको देख लेंगे। <clears throat> तो समझ में आ रही है। तो देखो हमने क्या करा, हमने वी वोल्टेज लगाया, लेकिन हम देख सकते हैं कि हमें करंट जो है वो क्या हुआ, बहुत ही कम मिला स्ट्रॉन्ग वी लगा के, मतलब सेम, ठीक है। तो इतना ज़्यादा वोल्टेज लगाया और इतना कम करंट मिला, तो इसके लिए हम कह सकते हैं यानी कि ये जो मटेरियल है ये बहुत ही अच्छा खासा तगड़ा resistance ऑफर कर रहा है, तो हाई resistance, और अगर resistance बहुत ज़्यादा है तो यानी कि जो करंट इस मटेरियल के अंदर फ्लो कर रहा है उसको फ्लो होने में जो आसानी है वो बहुत कम है, तो लो conductance यानी कि ईज ऑफ करंट फ्लोइंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। तो आई होप समझ में आ रहा होगा कि अंदर उतर के आप देख पा रहे होगे कि किस तरीके से resistance और conductance हम पता कर सकते हैं मटेरियल के कैसे नेचर को डिफाइन करते हैं, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा ना। अब देखो यहाँ पे ये तो चीज़ हो गई सिंपल केस ना। अब क्या होता है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स केस आ जाता है। फॉर एग्जांपल अगर दो resistance हैं, आपको पता है resistance है, उनको हम दो तरीके से एडअप कर सकते हैं। मान के चलते हैं एक resistance है आर वन, एक resistance है आर टू, ठीक है। तो इस resistance, इन दोनों resistance को हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं यूज़। एक होता है कनेक्शन अगर करने जाओगे तो सीरीज़ में कनेक्ट कर सकते हो या फिर क्या कर सकते हो, पैरेलल में कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो अब देखो यार एक चीज़ ध्यान रखनी होती है, जब भी हम सीरीज़ में ऐड करेंगे तो देखो जब भी हम सीरीज़ में resistance को ऐड करेंगे उनकी वैल्यू बढ़ती है, ठीक है। यानी कि सीरीज़ के अंदर resistance की वैल्यू बढ़ेगी, ठीक। और अगर हम शंट की बात कर लेते हैं तो शंट के अंदर हमेशा resistance की वैल्यू कम होती है। यहाँ मैंने लिखा हुआ resistance बढ़ेगा, इसमें resistance कम होगा। तो बहुत बार पूछ लिया जाता है, जैसे मैंने यहाँ पे तो ये चीज़ मेंशन कर रखी, कई बार पूछ लिया जाता है कि इसमें से कर्व वन और कर्व टू में से कौन सा कर्व सीरीज़ को रिप्रेजेंट करता है और कौन सा शंट को।
ठीक है, क्वेश्चन ऐसे आ जाएगा इस तरीके से, ठीक है। कर्व ए है, कर्व बी है, ये आई है, ये आपका ये वी है। तो पूछ लिया जाएगा कि ए कर्व किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सीरीज कनेक्शंस को resistance के या पैरेलल कनेक्शन को, ऐसी बी पूछ लिया जाएगा। तो करने का तरीका सिंपल है, देखो फॉर्मूले बेस नहीं जाना, सिंपली यहाँ से फॉलो करो। अगर ए को देखें तो देखो इतना सा हमने वोल्टेज दिया, इतना सा, और इस पर इतना सारा करंट मुझे मिल गया, तो कम वोल्टेज में ज़्यादा करंट, इसका मतलब क्या हुआ, अगर वोल्टेज कम लगा रहे हो करंट ज़्यादा मिल रहा है, इसका मतलब resistance कितना है, resistance कम है, ठीक है। मटेरियल resistance कम ऑफर कर रहा है, तभी तो करंट ज़्यादा मिल रहा है, कम वोल्टेज लगा के ज़्यादा करंट मिल रहा है, <clears throat> ठीक है। अब अगर ऐसा कुछ है तो इसका मतलब A one represent shunt characteristic, समझ में आ रहा है, शंट या फिर पैरेलल कनेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। वहीं पे बी को देख लो, इतना सारा वोल्टेज लगा के इतना सा करंट मिल रहा है, समझ में आ रहा है। यहाँ देख सकते हो इतना सारा हमने वोल्टेज लगाया वी और इतना सा करंट मिला, यही तो है भाई, इतना सा करंट मिला। तो हाई वोल्टेज लगा के लो करंट, इसका मतलब resistance बहुत ज़्यादा मटेरियल resistance ऑफर कर रहा है करंट के फ्लो को। तो अगर resistance बहुत ज़्यादा ऑफर कर रहा है तो it will surely the series connection, यानी कि मैग्नीट्यूड बढ़ा हुआ है, तो resistance का मैग्नीट्यूड बढ़ता है सीरीज में, ठीक है। वहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं शंट conductance की, तो conductance जस्ट उल्टा होता है, अगर resistance बढ़ेगा तो conductance कम होगा, सीधी सी बात है। अगर अपोजिशन ज़्यादा होगा तो ईजीनेस कम होगी ना, उस रास्ते से जाना मुश्किल होगा ना, तो this will represent the easiness, तो इसीलिए क्या होगा, conductance होगा आपके लिए आ, कम हो जाएगा जब भी resistance बढ़ेगा। तो सीरीज़ के अंदर resistance बढ़ता है <clears throat> और conductance क्या होता है, conductance आपका कम होता है, ठीक है। ओके।